तुस्तान का जो हलुआ है 20 लोगों ने बाटने का काम किया है बजट का जो हलुआ है सर ये बट रहा है और इस फोटो में सर मुझे एक OBC अपसर नहीं दिख रहा एक कादिवासी अपसर नहीं दिख रहा इसका हलुआ भट रहा है सर और इसमें 73% है एक ही नहीं दिख रहा है मैंने पहले भी आप से पिक्षा की थी अब आप प्रतिपश के नेता है सविधानिक दाइकों पर है तो मेरी यह पिक्षा रहती है कि आप सदर की मर्यादा को रहा है जब भी मैं उसको हटाना चाहता हूं मुझे यह करना है सर वह हटो जगो आगी बॉस्टर नहीं आने दूँगा गलत तरीक आए है उच्छे वर के लोग है और ये हिंदुस्तान की में शक्ति है स्टेंथ है और सचाई है कि इनको कहीं भी जगे नहीं मिलती है इनको बिजनस में जगे नहीं मिलती है इनको कॉर्परेट इंडिया में जगे नहीं मिलती है इनको सरकारों में जगे नहीं मिलती है एक मिट एक मिट एक मिट प्रती पशकर एक मिट एक मिट मैंने पहले भी आप से पिक्षा की थी अब आप प्रती पशकर नेता हैं सविधानिक दाहितों पर है क्या सब्सक्राइब एक मिट आपने टीवी आफ कर दिया सब्सक्राइब कोई नहीं नहीं सब्सक्राइब आपको अप्लाइज के लिए दिखेगा आप प्रती पशकर नेता है तो मेरी यह पिक्षा रहती है कि आप सदन की मर्यादा को रहा है सिर्फिमे उसको टाना चाहता हूं मुझे यह करना है सार वह अगए आगे पोस्टर नहीं आने दूगा गलत तरीका है नहीं आने देंगे पोस्टर निलना देंगे सदन में गलत तरीका है इसमें यह जो बजट का जो हलुआ है सर यह बट रहा है और इस फोटो में सर मुझे एक OBC अफसर नहीं दिख रहा है एक कादिवासी अफसर नहीं दिख रहा एक दलेत अफसर नहीं दिख रहा हुआ है वह कि देश का हलूआ अपंट रहा है और इसमें 73 पर सिल्क ही नहीं दी जिकले करें 1210 però het minister भीस्टare ओने बजट को त्यार कर आ हमने पता लगा है इस शान्त होजािए प्रिस सर 20 अपसरों ने उनके नाम मेरे पास है अगर आप नाम जाते में दे दूँगा 20 अपसरों ने हिंदुस्तान का बजट टियार किया है मतलब हिंदुस्तान का जो हलवा है 20 लोगों ने बाटने का काम किया है अब अब स्पीकर सर उन 20 लोगों में से 90% लोगों में से 90% लोगों में से सर्ष 2 हैं एक minority और एक OBC और इस photo में एक भी नहीं है मतलब photo में आपने पीछे कर दिया photo में photo में तो आने नहीं दिया आपने कोई नहीं आ सकता और मैं चाहता था कि बजट में जाती जनगना की बात उठे जो पूरा देश चाहता है 90% हिंदुस्तान जाती 95% जाती जन्गरना चाहता है कौन चाहते है गलित चाहते है आदिवासी चाहते है पिछणा वर्थ चाहता है गरीब जनरल कास के लोग चाहते है minority चाहते है सब चाहते है क्योंकि सब लोगों को ये पता लगाना है कि हमारी बागीदारी कितनी है हमारी हिस्सेदारी कितनी मगर सर मैं देख रहा हूँ सर सरकार हलवा बाठती जाती है बाठती जाती है और बाठता कौन है वो ही 2-3% लोग और बाठता किसको है वो ही 2-3% और बाकि हिंदुस्तान 90% हिंदुस्तान देख साइनांस मिनिस्टर मुस्कुरा रही है कमान की बात है ये हसने की चीज नहीं है मैडम ये हसने की बात नहीं है ये जाती जन करना है ये जाती जन करना है इससे देश बदल जाएगा सर आपको सर ये सर सर ये जो कमल सर जो उसको चक्रवियू को पद्मवियू भी का जाता है सब जो पद्मवियू वाले हैं इनको गल्थ फेमी है ये सोचते हैं कि देश के युवा देश के पिछड़े लोग अभी मन्यू है देश के पिछड़े लोग अभी मन्यू नहीं है अरजुन है और वो जो आपका चक्रू भी हुआ उसको फोड़ के फेट देंगे फेटने वाले हैं पहला कदम इंडिया गटबंदन ने ले लिया पहला कदम इंडिया गटबंदन ने ले लिया आपके प्रधानमंत्री की कॉंफिडंस को हमने उडा दिया मतलब आपके प्रतान मंत्री बहाचन में आई नहीं पा रहे हैं और मैं आपको अड़्वांस में बता देता हूँ मेरे बहाचन में तभी नहीं आएंगे अरे सर इसमें क्या गल्किया है सर एक बात बताईए सर तो जो पद्मिवी वाले लोग हैं सर जो कमल फॉर्मेशन वाले लोग हैं उनको हिंदुस्तान का नेचर नहीं समझाया हिंसा नफरत हिंदुस्तान का नेचर नहीं है चक्रव्यू हिंदुस्तान का नेचर नहीं है हिंदुस्तान का नेचर अलग है हिंदुस्तान के नेचर के बारे में अब मैं आपको बिनाना चाहता हूँ हर धर्म में चक्रवियू के खिलाफ फॉर्मेशन होता है हर धर्म में आप जानते हो हिंदू धर्म में हिंदू धर्म में चक्रवियू का ऑपिजिट क्या होता है जानते हो आप चैर को अपना सपना दीख सकता है। सर गुरु नानग जी सिखों की बात करी जाए। तो सेवा करने से किसी को नहीं रोका जा सकता है। लंगर से किसी को भार नहीं भेका जा सकता है। सर इसलाम में कोई भी मस्जिद में आ सकता है। चर्च में कोई भी गुश सकता है, संदा में कोई भी आ सकता है सर, मगर इनके चक्रव्यू में सिर्फ छे लोग हैं सर, तो ये लड़ाई शिव की बारात और चक्रव्यू के बीच में है, हम चक्रव्यू तोड़ते हैं, हम चक्रव्यू तोड़ने का काम करते हैं, मन्रेगा, हरी क्रांटी, आजादी, कॉंस्टिटूशन, ये चक्रव्यू को तोड़ने के काम है, इससे देश में खुशी आती है, दर मिटता है, कॉंफिडन्स आती है, आप पद्मव्यू चक्रव्यू बनाने का काम करते हो, चक्रव्यू, शिव की बरात को हरा ही नहीं सकता है, आप अपने अतियास को देखिए, आप अपने आपको हिंदू कहते हो, आप हिंदू कहते हो, आप हिंदू धर्म को समझते नहीं हो,